प्यार की कहानी। यह कहानी है एक लड़के और लड़की की, जिनका प्यार बहुत ही खास था। लड़का का नाम राहुल था और लड़की का नाम प्रियंका था। वे दोनों हमेशा साथ खेलते, पढ़ाई करते और एक दूसरे के साथ हंसी मजाक करते थे। उनका प्यार देखकर सभी कहते थे कि यह एक सच्चा प्यार है। एक दिन राहुल ने प्रियंका से कहा, प्रियंका, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। प्रियंका ने मुस्कुराते हुए कहा, बोलो ना राहुल, क्या बात है? राहुल ने कहा, मैं तुमसे प्यार करता हूं, क्या तुम मुझसे प्यार करती हो? प्रियंका ने भी उसे गले लगा लिया और कहा, हां राहुल, मैं भी तुमसे प्यार करती हूं। दोनों का प्यार और भी मजबूत हो गया। वे एक दूसरे के साथ हमेशा रहने की कसम खाते और एक दूसरे के लिए हर मुश्किल में साथ खड़े होते। उनका प्यार दिन पर दिन और भी गहरा होता गया। फिर एक दिन राहुल ने प्रियंका से कहा, प्रियंका, क्या तुम मेरे साथ शादी करोगी? प्रियंका ने खुशी खुशी हां कह दी। उनकी शादी एक बहुत ही धूमधाम से हुई। उनके प्यार ने सबको अपनी ओर आकर्षित किया। उनकी शादी के बाद राहुल और प्रियंका ने एक सुखी जीवन बिताने का फैसला किया और उनका प्यार हमेशा के लिए बना रहा। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सच्चे प्यार में कोई भी मुश्किल आसानी से हार नहीं मानता। अगर हमें किसी से सच्चा प्यार है तो हमें उसके लिए हर कठिनाई का सामना करना चाहिए और उसे कभी नहीं छोड़ना चाहिए। यदि आपको और किसी प्रकार की कहानी चाहिए हो तो कृपया बताएं। आपकी सहायता करने में मुझे खुशी होगी।